भारत के हाथों पाक का एक आतंकी जिंदा पकड़ा गया है। पूछताछ में इस आतंकी ने सनसनीखेज खुलासा किया है। पाकिस्तान से संचालित आतंकी संगठन लश्कर ए तैयबा के आतंकी जैबुल्लाह हमजा ने बताया कि उसने सीमा रेखा पार की थी। उसके साथ चार लोग और थे, जिनमें से दो लोग मारे गए। उसने बताया कि वे लोग ज्यादा से ज्यादा लोगों को धमाके की चपेट में लेना चाहते थे। जैबुल्लाह हमजा ने बताया कि उसके आठ भाई और तीन बहनें हैं। उसे लश्कर के साथ पहले 21 दिन की ट्रेनिंग दी गई और फिर तीन माह तक और प्रशिक्षण दिया गया। इसके बाद आतंकी सरगना हाफिज सईद और ज़कीउर रहमान लखवी ने उनसे मुलाकात की और उनका ब्रेन वॉश किया। एक बार भारतीय हेलीकॉप्टर की नज़र हम पर पड़ गई। हेलीकॉप्टर से फायरिंग शुरू कर दी गई। उधर से जैबुल्लाह और उसके साथियों ने भी फायरिंग की। इसके बाद पाकिस्तान पोस्ट से भारतीय हेलीकॉप्टर पर गोलीबारी की गई ताकि वे निकल सकें। पकड़े गए आतंकी ने बड़ा खुलासा करते हुए बताया कि आतंकी संगठन लश्कर ए तैयबा कश्मीर और रोहिंग्या के नाम पर केवल पैसा इकट्ठा करता है। लश्कर को यूएई से फंड मिलता है। जैबुल्लाह के अनुसार एफआईएफ अध्यक्ष ने उन्हें बताया कि अल्फा तीन नाम का लश्कर नियंत्रण कक्ष लश्कर ए तैयबा के संपर्क और संचार का काम करता है।